जीत की खातिर बस जुनून चाहिए, जिसमें उबाल हो ऐसा खून चाहिए। ये आसमान भी आएगा ज़मीन पर, बस इरादों में जीत की गूंज चाहिए। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 8 अगस्त और जितने भी करेन्ट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने हैं इस वीडियो में आपके लिए लेकर आ गया हूं। पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा, लास्ट में क्वेश्चन पूछूंगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। आज के वीडियो के PDF फाइल आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूँ, तो उस लिंक पर भी क्लिक करके आप फॉलो कर सकते हैं और मेरे द्वारा बनाई गई वीडियोस बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस मिलती रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, उसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है तो दोस्तों विश्व का पहला थर्मल बैटरी प्लांट कहाँ स्थापित होगा? तो विश्व का पहला थर्मल बैटरी प्लांट आंध्र प्रदेश में स्थापित होगा। देखिए दोस्तों, आंध्र प्रदेश में राज्य की जो सीएम है एन चंद्रबाबू नायडू द्वारा दुनिया के पहले थर्मल बैटरी संयंत्र का अनावरण किया गया है। Bharat energy storage technology private limited द्वारा निर्मित इसकी पहली तरह की बैटरी का लक्ष्य ऊर्जा उत्पादन के नवीनीकरण स्रोतों को बढ़ावा देना और गैर नवीनीकरणीय जीवाश्म ईंधन आधारित ऊर्जा उत्पादन पर निर्भरता को कम करना है। और दोस्तों बता दें, जो कार्बन उत्सर्जन को कम करने में मदद करेगी, ग्रिड संतुलन और स्थिरीकरण करने के लिए सबसे उपयुक्त है। इसका उपयोग दूरसंचार, वाणिज्यिक प्रतिष्ठानों, इलेक्ट्रॉनिक वाहनों और राजमार्ग चार्जिंग स्टेशनों के लिए ऊर्जा भंडार करने के लिए भी किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे बात आंध्र प्रदेश की हो रही है तो आंध्र प्रदेश से रिलेटेड सारे फैक्ट आपको बता देता हूँ जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। आंध्र प्रदेश की राजधानी है हैदराबाद, गवर्नर है E S L Narasimhan, CM है एन चंद्रबाबू नायडू। अब आपको बता दें दोस्तों, एक जो क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है एग्जाम में, भाषाई आधार पर गठित होने वाला देश का पहला राज्य कौन सा था? तो भाषाई आधार पर गठित होने वाला देश का पहला राज्य था आंध्र प्रदेश। गठन हुआ था एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में। कब हुआ था? एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में। बिल्कुल बिल्कुल आपको ये याद रखना है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। इसके अलावा सबसे लंबी तटरेखा वाला दक्षिण भारत का राज्य कौन सा है? वो है दोस्तों आंध्र प्रदेश, इसकी लंबाई ग्यारह सौ किलोमीटर। इसके अलावा भारत का जो सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है दोस्तों, यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, जो भारत का सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है वो है गुजरात, जिसकी लंबाई है सोलह सौ तिरसठ किलोमीटर, जबकि दक्षिण भारत का सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा, वो है आंध्र प्रदेश। दोस्तों एशिया के अंडों की टोकरी किसको कहा जाता है? वो कहा जाता है आंध्र प्रदेश को। और एक परियोजना से रिलेटेड क्वेश्चन हर बार एग्जाम में पूछा जाता है, किसी भी एग्जाम में देखेंगे तो ये परियोजनाओं से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। नागार्जुन सागर परियोजना कहाँ स्थित है? तो स्थित है आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के मध्य कृष्णा नदी पर स्थित है। नदी आपको याद रखना है, कृष्णा नदी पर स्थित है नागार्जुन सागर परियोजना। इसके अलावा दोस्तों कोलेरू झील जो स्थित है वो कहाँ स्थित है? आंध्र प्रदेश में स्थित है। ठीक है दोस्तों, वहीं बात करें कर्नाटका की, तो कर्नाटका की राजधानी दोस्तों वो है बेंगलुरु।
और बात करें यहाँ के गवर्नर की तो बाजू भाई वाला है और सीएम एच डी कुमार स्वामी। दोस्तों आपको फैक्ट बता देता हूँ जो एग्जाम में पूछा था, विशेष बाघ दल बल गठित करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा था? तो विशेष बाघ बल गठित करने वाला देश का पहला राज्य था दोस्तों वो था कर्नाटक। और कर्नाटक, इसके अलावा दोस्तों देश में स्वास्थ्य अदालत प्रारंभ करने वाला पहला राज्य कौन सा था? तो था कर्नाटक। और सबसे ऊंचा झरना जो जलप्रपात सबसे ऊंचा वो है जोग या गरसोप्पा, जो कि शरावती नदी पर स्थित है, वो भी कर्नाटक में स्थित है। कर्नाटक को मलय का देश भी कहते हैं। और नागर होल राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित दोस्तों कर्नाटक में, ठीक है। कहाँ स्थित है? कर्नाटक में। इसके बाद तुंगभद्रा परियोजना तुंगभद्रा नदी पर तेलंगाना और कर्नाटक के मध्य स्थित है, ठीक है। परियोजनाओं से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है तो तुंगभद्रा परियोजना। इसके अलावा दोस्तों मालप्रभा परियोजना जो है तो मालप्रभा नदी कर्नाटक में स्थित है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों बात कर लें मध्य प्रदेश की तो एमपी की राजधानी दोस्तों भोपाल और गवर्नर है आनंदीबेन पटेल और सीएम है शिवराज सिंह चौहान। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा जाता है कि यहाँ पे कि कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है मध्य प्रदेश के मंडला में। उसके अलावा नर्मदा नदी जो है तो नर्मदा नदी का उद्गम स्थल अमरकंटक से होता है, जिसकी टोटल लंबाई कितनी है? 1312 किलोमीटर। इसके अलावा यहाँ पे पचमढ़ी राष्ट्रीय उद्यान भी कहाँ स्थित है दोस्तों? वो स्थित है मध्य प्रदेश में। और यहाँ पे एक क्वेश्चन और पूछा था एमपी से रिलेटेड की जो है तो खजुराहो का मंदिर किसने बनवाया था? तो ये बनवाया चंदेल वंश को शासकों ने। कहाँ पे स्थित है खजुराहो का मंदिर? ये स्थित है दोस्तों छतरपुर जिले में, ठीक है, छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में। वहीं बात करें दोस्तों यूपी की, तो यूपी की राजधानी लखनऊ, वर्तमान सीएम है योगी आदित्यनाथ। और यूपी से रिलेटेड जो दो क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों गवर्नमेंट एग्जाम में, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है कहाँ पे? यूपी में ही। तो विश्व का पहला थर्मल बैटरी प्लांट कहाँ स्थापित होगा? तो ये स्थापित होगा दोस्तों आंध्र प्रदेश में, ठीक है। दोस्तों वीडियो यदि पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा। आज टारगेट रखते हैं दोस्तों ग्यारह हज़ार लाइक्स का, आई होप आप लोग पूरा कर देंगे। पूरा वीडियो देखिएगा, यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, नीति आयोग ने रूसा योजना के लिए कितने जिलों का चयन किया है? तो नीति आयोग ने रूसा योजना के लिए दोस्तों 117 जिलों का चयन किया, यानी ऑप्शन सी राइट है। देखिए दोस्तों नीति आयोग ने 117 जिलों को महत्वाकांक्षी जिलों के रूप में चुना है। इन जिलों को समग्र सूचकांक के आधार पर चुना गया है, जिसमें सामाजिक आर्थिक जाति जनगणना, स्वास्थ्य और पोषण शिक्षा, मूलभूत आधारभूत संरचना के तहत उल्लिखित वंचित डेटा प्रकाशित किया गया है। दोस्तों आपको रूसा के बारे में बता देते हैं। रूसा का फुल फॉर्म है राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान। क्या है? राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान एक केंद्र प्रायोजित योजना है दोस्तों, जिसे 2013 में लॉन्च किया गया था और राज्य उच्च शिक्षा संस्थानों को रणनीतिक वित्त पोषण प्रदान करता है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे बात नीति आयोग की हो रही है, नीति आयोग से रिलेटेड आपको सारे क्वेश्चन बता देता हूँ जो एग्जाम में पूछा आता है। हालांकि मैं कई बार बता चुका हूँ, लेकिन एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। जिसका सबसे पहले full form National Institute for Transforming India. क्या है full form? National Institute for Transforming India. इसकी स्थापना कब की थी? एक जनवरी 2015 को योजना के स्थान पर। दोस्तों यह जो आयोग है केंद्र तथा राज्य सरकारों के लिए थिंक टैंक का कार्य करेगा। दोस्तों इसके अलावा बता दें कि नीति आयोग का मुख्य भूमिका राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्व के विभिन्न नीतिगत मुद्दों पर केंद्र तथा राज्य सरकारों को जरूरी राजनीतिक तथा तकनीकी परामर्श देने की होगी। इसके अलावा दोस्तों नीति आयोग के वर्तमान जो सीईओ हैं कौन है? वो है अमिताभ कांत। नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष है दोस्तों वो है राजीव कुमार नीति आयोग के जो पदेन अध्यक्ष होते हैं वो होते हैं भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी वर्तमान में है। तो नीति आयोग ने रूसा योजना के लिए कितने जिलों का चयन किया है? ये कि दोस्तों एक सौ सत्रह जिलों का, ठीक है। चलिए क्वेश्चन है, भारत थाईलैंड संयुक्त अभ्यास मैत्री दो हज़ार अठारह कहाँ शुरू हुआ है? तो भारत थाईलैंड संयुक्त अभ्यास मैत्री दो हज़ार अठारह थाईलैंड में शुरू हुआ। कहाँ पे? थाईलैंड में। देखिए दोस्तों, अभ्यास मैत्री भारतीय सेना और रॉयल थाई सेना के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास है जो थाईलैंड में चल रहा है और यह एक प्लेटून स्तर व्यायाम है जिसमें पैदल सेना घटक शामिल हैं। इसके अलावा दोस्तों यह संयुक्त राष्ट्र जनादेश के तहत ग्रामीण और शहरी प्रदेश में संयुक्त काउंटर विद्रोह और आतंकवादी विरोधी अभियानों में सामरिक और तकनीकी कौशल को बढ़ाने पर जोर देगा। दोस्तों बात करें थाईलैंड की तो राजधानी है बैंकॉक, मुद्रा है थाई बात। और यहाँ की बात करें प्राइम मिनिस्टर की, थाईलैंड के वर्तमान प्राइम मिनिस्टर है प्रयुत चान ओचा। कौन है prime minister? PM Prayut Chan Ocha वर्तमान में प्राइम मिनिस्टर है। दोस्तों और कुछ आपको मैं यहाँ पे संयुक्त अभ्यास बता देता हूँ जो आपके एग्जाम में पूछा आता है। तो इंद्र जो है दोस्तों किन दो देशों के बीच होता है? तो इंद्र जो सैन्य अभ्यास दोस्तों भारत और रूस के बीच होता है। कहाँ पर? इंद्र होता है भारत और रूस के बीच। और सिम्बैक्स होता है दोस्तों भारत और सिंगापुर के बीच। सिम्बैक्स भी पूछा जाता है, सिम्बैक्स भारत और सिंगापुर के बीच। और दोस्तों यहाँ पे वज्र प्रहार जो है वो भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच होता है। और दोस्तों मित्र शक्ति, मित्र शक्ति होता है भारत और श्रीलंका के बीच। मित्र शक्ति भारत और श्रीलंका के बीच। और संप्रीति सैन्य अभ्यास होता है दोस्तों, ये होता है भारत और बांग्लादेश के बीच। और यहाँ पे कंफ्यूज मत होइए दोस्तों, मित्र जो है, मित्र शक्ति भारत और श्रीलंका के बीच होता है, लेकिन जो मैत्री है ये होता है भारत और थाईलैंड के बीच, ठीक है। तो भारत थाईलैंड संयुक्त अभ्यास मैत्री दो हज़ार अठारह कहाँ शुरू हुआ? ये शुरू हुआ दोस्तों थाईलैंड में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने सीबीडीटी यानी central board of direct tax, क्या है फुल फॉर्म इसका? Central board of direct tax में कितने सदस्यों की नियुक्ति की है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी, दो सदस्यों की। देखिए दोस्तों केंद्र सरकार ने आदित्य विक्रम और प्रमोद चंद्र मोदी को केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड में इनकी नियुक्ति की है और उनके नाम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता वाली कैबिनेट की नियुक्ति समिति द्वारा मंजूर की गई थी। और आपको बता दें दोस्तों सीबीडीटी के जो वर्तमान चेयरमैन है वो हैं सुशील चंद्रा। कौन है? सुशील चंद्रा। इसके अलावा आपको बता दें दोस्तों सीबीडीटी आयकर के लिए शीर्ष नीति बनाने वाला निकाय है, ठीक है। तो केंद्र सरकार ने सीबीडीटी में कितने सदस्यों की नियुक्ति की है? देखिए दोस्तों दो सदस्यों की, इसका फुल फॉर्म क्या है? Central board of direct tax. अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने किसानों के लिए पाँच लाख रुपए के जीवन बीमा योजना की घोषणा की है? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा तेलंगाना, ठीक है, यानी ऑप्शन भी राइट है। देखिए दोस्तों तेलंगाना ने किसानों के लिए पाँच लाख रुपए के जीवन बीमा योजना की घोषणा की गई है। सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने किस शहर को देश का सबसे प्रदूषित शहर घोषित किया? तो सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने दोस्तों देश का सबसे प्रदूषित शहर गुड़गांव को घोषित किया है। देखिए दोस्तों सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने गुड़गांव यानी गुरुग्राम शहर को देश का सबसे प्रदूषित शहर घोषित किया है। ऑप्शन सी राइट है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने हाइपरसोनिक विमान का विश्व में पहली बार सफल परीक्षण किया है? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चाइना। देखिए दोस्तों चीन ने अत्याधुनिक सुपरसोनिक विमान सफल परीक्षण किया है और यह विमान परमाणु आयुधों को ले जाने में सक्षम है। किसको? परमाणु आयुधों को ले जाने में सक्षम है। अगला, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश की विधानसभा ने अपने लिए अलग लोक सेवा आयोग बनाए जाने के हेतु विधेयक पारित किया है? तो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन सी दिल्ली। देखिए दोस्तों, दिल्ली विधानसभा के पाँच दिवसीय मानसून सत्र के पहले दिन राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के लिए पृथक लोक सेवा आयोग के गठन हेतु विधेयक पारित किया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस राज्य साक्षरता मिशन द्वारा आयोजित साक्षरता परीक्षा में छियानवे वर्षीय कार्तियानी अम्मा भी शामिल हुई, जो यह परीक्षा देने वाली राज्य की सबसे उम्रदराज महिला हैं? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए केरल। देखिए दोस्तों, केरल राज्य साक्षरता मिशन द्वारा रविवार को आयोजित साक्षरता परीक्षा में छियानवे वर्षीय कार्तियानी अम्मा भी शामिल हुई, जो यह परीक्षा देने वाली राज्य की सबसे उम्रदराज महिला हैं। अब देख लेते हैं दोस्तों कल का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में आईसीसी रैंकिंग में टेस्ट के नंबर वन बल्लेबाज कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी विराट कोहली। लगभग 99% स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था, क्योंकि आप लोग रेगुलर वीडियोस देखते हैं। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का सवाल, आज का क्वेश्चन है, महिला हॉकी विश्व कप 2018 रिकॉर्ड आठवीं बार किस टीम ने जीता है? ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं दोस्तों, इसका राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। यदि आपने कल का वीडियो देखा होगा तो आपको ये आंसर पता होगा। यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी दोस्तों, जस्ट यहाँ पे अभी प्ले होगी, आप देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। और आप हमारे Daily current affairs की वीडियो जरूर देखा करें। साथ ही साथ आप हमारे Facebook page को जरूर लाइक कर लें, वहाँ पे मैं बहुत सारे नोट्स शेयर करता हूँ। आप हम Instagram पे follow कर लें, यदि आप कुछ भी सवाल सुझाव डाउट्स हो, Instagram पे भी बहुत सारे नोट्स शेयर करता हूँ, तो आप उसको फॉलो जरूर कर लें। साथ ही साथ telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए यदि आपको PDF फाइल पूरे मंथ के साथ चाहिए। तो मिलते हैं दोस्तों कल की वीडियो के साथ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।